हाई वेल्टीज, वेलकम टुए ECV कॉमर्स क्लासेज, मैं हूँ तबिता और गाईज आज के इस वीडियो में हम अपने शेपने नमबर 3 जो के इंडियन एकनौमी बुक से है उसमें LPG, लिब्रलाइजेशन, प्राइजेशन, ग्लोबलाइजेशन को पढ़ रहे थे उसमें guys हमने previous वीडियो में इसका मतलब भी समझा था और उसके बाद हमने लिब्रलाइजेशन में industrial reform देखा था यानि कि जब हमारी government liberal हुई थी, उसमें काफ भी सारी चीज़ों में reduction कर दिया था, restrictions हटा दी गई थी, तो industries में तो restrictions हटा आई थी, इसके अलावा और कौन-कौन से sectors हैं, जो changes किये गए थे जिन sectors में, तो guys financial sector भी था, जिसमें changes करे गए थे, हमारा tax भी था, हमारा foreign trade भी था, तो one by one हम उन चीज़ों को कर रहे हैं, आज किस वीडियो में हम अपने financial sector reform को देखेंगे और tax को, तो financial sector किस के हाथ में था उस समय पर guys, हमारे यहाँ पर wholesale authority कौन finance का RBI, that is called Reserve Bank of India, so सबसे जादा guys हमारे यहाँ पर जो finance को rule करता है, वो है RBI, Reserve Bank of India, जिसे हम अपना central bank भी कहते हैं, यानि कि India का central bank कौन सा है, RBI है, तो government ने सबसे पहले उसके role को change किया, change in role of RBI, RBI के role को change कर दिया, अब क्या कर रहा था, regulator से उसे facilitator बना दिया, financial sector का, पहले यह वो regulator था, rules, regulations, सब कुछ regulate करके चलता था उसके मुताबी को, अब उसे facilitator बनाया, कि भई, चीजों को अपनी जम्मदारियों को कम करो, थोड़ा सा liberal हो जा, decisions, bank के हाथ में कुछ दे दो, अपने पास decisions, जो main main है वही रखो, so regulator, जो rules and regulations लगा के रखता, उससे अब उसको का हुआ guys, उससे origin हुआ हमारे private banks का, आप private banks आ गए, उनको पता था हम bank खोल सकते हैं, deposit ले सकते हैं, लेकिन yes, of course, हमे license लेना है किससे, RBI से, लेकिन उसके बाद हम अपने कामों को कर सकते हैं, तो origin हुआ guys, private bank का, आज की date में आप अपने आस पास जो भी bank देखोगे, वह private bank आपको बहुत नजर आ जाएंगे, कौन-कौन से हैं, जैसे कि आपका ICICI bank, SGFC, सारे private bank है, ठीक है, इसे कोई government नहीं चला रही है, so इन bankों का origin हुआ, नहीं सिर्फ इन bankों का guys, even foreign banks का भी उस समय पर origin हुआ, अप guys, foreign bank का कैसे origin हुआ, क्योंकि government ने increase कर दे थी, limit of a foreign investment, यानि क कोई भी बाहर का foreign institution है, वो इंडिया में आके invest कर सकता है, up to 51%, यानि कि बाहर के लोग, इंडिया में आके अपनी investment कर सकते हैं, financial institutions में, banks में, कितना around 51% तक कर सकते थे, fourth इनों ने क्या किया, ease in expansion process, अगर कोई अपने bank की नई branches खोलना चाता है, तो जो एक पहले licensing बगरा लेना होता था, अभी भी लेना है, लेकिन जो process था, वो difficult था, अब उसको ease कर दिया, ease in expansion process, यानि कि उस process को easy कर दिया, ताकि आज की date में आप देखोगे, हर जगे पर private bank है, even आपको private bank में थोड़ा competitive benefit मिलता है, कि low rate of interest पर loan मिल जाता है, हलाकि ऐसा बहुत कम सुनने को मिलता है, but yes competition होने से हमें कई तरीके की schemes मिल जाती है, तो ये सारा financial sector reform किया था guys, tax में क्या change किया, tax में reform का मतलब क्या होता, that is called the reform in government taxation and public expenditure policy, tax reform में guys basically, government ने tax को reform किया था, और अप ने खर्चों को reform किया था, which are collectively known as fiscal policy, fiscal policy होती है guys, government के पास income का जरिया होता है, tax, और खर्च करने का जरिया होता है, expenditure, जो भी हमें देश में करना है, government कमाती भी हमसे है, खर्च भी हम पे करती है, कमाती किस फ़र्म में, tax के फ़र्म में, खर्च किस फ़र्म में करती है, government expenditure, कह कहां पर government hospital bridges जो भी हमें facility military electricity and all ये सब क्या है government की दी हुई है so government हम से ही कमाती है और हम ही पर लगाती है इस policy को हम fiscal policy कहते हैं so collectively उसको क्या बूला जाते है fiscal policy so reform in a government taxation tax reform में government ने tax को reform किया था और अपने खर्चों को ठीक किया था अब सबसे पहले tax में क्या-क्या चीज़े चेंज करी गई government ने सबसे पहले reduction in taxes government ने tax को reduce करा क्यों क्यों कि सबसे जाधा tax चोरी होता था इंडिया में हमारे हाँ पे हम इतिना नहीं पे कर सकते तो चोरी कर लेते हैं कि बहुत जादा tax है अब आप देखो income tax भी इतना सारा लगता अगर बंदा अगर बंदा एक लाग कमाए और तीस हजार tax देते तो वो बोलेगा यार मैंने पूरे महीने मैनत करी तीस हजार आपने से tax ले गए हाथ में कितना आया सब्तर हजार तो टेक्स अगर रेट जाता होंगे तो लोग अफकॉर्स अपने income छुपाएंगे ताकि government को tax कम देना पड़े तो government ने सबसे पहले क्या किया reduction करा टेक्स में second reform in indirect tax जो कि अब जाके लागू हुआ है अगर आप देखो तो GST हमारा one nation and one tax वाली scheme जो है indirect tax तो government ने उस समय पर indirect tax को reform किया कि जो जो changes हम इसमें कर सकते हैं ताकि national level पर अगर किसी को purchase करना है तो या sale करना है तो टेक्सिस का बहुत जादा जोल ना हो third simplification of process क्योंकि guys टेक्सिस में काफी सारा एक तो submission का collection का rates का even हर एक चीज के अलग-अलग rates का भी बहुत जादा difficult process था अगर आप ये product खरीद रहें उस पर 6% tax है दूसरा खरीद रहें 7% है तीसरा खरीद रहें 8% है आप इस state में deal कर रहें वहां का अलग tax rate है तो उसको भी simplify किया क्योंकि हमारे tax rate में बड़ा sales tax जाता था guys वैट जाता था excise duty जाता था मनदब नजाने कितने tax थे अब उसको solve कर दिया गया है अगर guys आपको यह वीडियो पसंद आई है या समझ आई है तो जरूर लाइक करना और चैनल को अगर अभी तक सुब्स्राइब नहीं किया तो करना अपने पहले से कमेंग्स करना और अपने डाउट आप मेरी से YouTube और Instagram पर पूछ सकते हो Instagram पर मेरी ID है तभीता मैसी Thank you